नमस्कार बच्चों, मैं Dr. Mukesh Agnihotri। आज हम इस वीडियोस के अंदर linear differential equation के पर्टिकुलर इंटीग्रल निकालना सीखेंगे। जैसा कि हमने लोगों ने लास्ट लेक्चर के अंदर सी एफ, जिसे हम कहते हैं कॉम्प्लीमेंट्री फंक्शन, पूरक फलन, हमने निकालना सीखा था। आज हम इसमें पी आई मतलब पर्टिकुलर इंटीग्रल, विशिष्ट समाकलन निकालना सीखते हैं। मान लेते हैं कि जैसे हमारे पास कोई भी फंक्शन जो आपको linear differential equation with constant coefficient है, उसकी जो इक्वेशन वो दे रखी है f of d y is equal to q of x. ठीक है, हमने क्या किया, यहाँ से एफ ऑफ डी को इसके अपॉन में ले गए, ये अपॉन में आ गया। अब हम यहाँ पे मान लेते हैं जो एफ ऑफ डी है उसके फैक्टर क्या है, डी माइनस अल्फा है। ठीक है, तो आप इसको थोड़ा सॉल्व करेंगे अपन। तो मैंने इसको मल्टीप्लाई इधर इसको इधर ले गया, ऑपरेट कर दिया, यहाँ पे ये आ गया। फिर आपने क्या किया, इस वाई से यहाँ अंदर ले गए तो ये हो गया d y by d x minus alpha y is equals to q of x. हम ये आपकी क्या बन गई, एक तरह की linear differential equation बन गई। इसको सॉल्व करने के लिए हमें क्या चाहिए होता है, इंटीग्रेटिंग फैक्टर निकालते हैं अपन। तो e integral sine minus alpha d x, इसको ले लिया आपने, e raised to power minus alpha x हो गया। फिर फॉर्मूला होता है हमारे पास y is equals to integral factor is equals to integral sign, integrating factor लिख दिया यहाँ पे, इंटू में क्यू आता है आपका डी एक्स। आपने क्या किया, इसको उधर ले गई, ये इधर आ गया, और ये हमारा क्या बन गया, एक फॉर्मूला बन गया पी आई निकालने का, जनरल फॉर्मूला। देखो पी आई निकालने के हमारे पास जो मेथड होते हैं, एक जनरल फॉर्मूला होता है जो हम ये कर रहे हैं, इसके अलावा कुछ शॉर्टकट्स मेथड होते हैं। जो शॉर्टकट्स मेथड होते हैं वो पर्टिकुलर कुछ फंक्शन पे लगते हैं, और ये जनरल जो फॉर्मूला लगाया हमने ये सभी फंक्शन पे लगता है। ठीक है, तो यदि आपके पास एग्जाम में कोई क्वेश्चन इस टाइप का आए जिसमें कुछ आपके पास पर्टिकुलर फंक्शन दे रखे हों और जिनका इजीली हम शॉर्टकट से मेथड हमें याद हो और हम उसे निकाल सकते हो, तो हमें शॉर्टकट यूज़ में लेना है। और जिनका शॉर्टकट मेथड नहीं है वहाँ पे हमें क्या करना है, पीआई निकालने के लिए इस फॉर्मूले का यूज़ लेना है। चलिए अब मैं आपको इस पर एक बेस क्वेश्चन बताता हूँ जिससे कि आपको थोड़ा सा ये चीज़ क्लियर हो जाएगी कि हमें इसको किस प्रकार से सॉल्व करना है। चलिए देखते हैं क्वेश्चन, बहुत ही इंपॉर्टेंट है ये आपका टॉपिक और इस पर बेस्ड हम, हमेशा आपका क्वेश्चन एग्जाम में आता ही है। चलिए देखते हैं। तो सबसे पहले हम एक क्वेश्चन ले लेते हैं यहाँ पे। हम्म, मान लेते हैं हमारे पास जो क्वेश्चन है वो दिया हुआ है D square plus A square y is equals to sec A x. ये हम एक क्वेश्चन ले लेते हैं, ठीक है। ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, एग्जाम में इस प्रकार क्वेश्चन कई बार पूछा गया है। सबसे पहले क्या करना होगा आपको, इसका ए ही निकालना होगा, ऑक्सिलरी इक्वेशन जिसे हिंदी में कहते हैं सहायक समीकरण। क्या होता है, M square plus A square equals to zero. यहाँ से क्या करना है आपको, इसके फैक्टर करने हैं, तो हमने इसे फैक्टर कर लिए। तो यहाँ से आप देखोगे M square is equals to हो जाएगा माइनस का ए स्क्वायर, और इसको आप लिख सकते हैं कैसे, M square is equals to A square iota square. तो यहाँ से जो एम के वैल्यूज होंगी वो क्या निकल जाएगी, प्लस माइनस आयोटा ए, ठीक है। तो ये रूट्स कैसे आ रहे हैं, इमेजिनरी रूट्स आ रहे हैं। तो जो इमेजिनरी रूट्स होते हैं, तो इमेजिनरी रूट्स के लिए हमारे पास जो सी एफ होता है, क्या होता है, अब यहाँ पे देखो अल्फा तो जीरो है, क्योंकि हम जानते हैं जो रूट्स होते हैं वो alpha plus minus iota beta की फॉर्म में होते हैं। अब अल्फा तो यहाँ ही नहीं, केवल बीटा दिया हुआ है एक तरह का, तो सी एफ जो बन जाएगा ये हो जाएगा मेरे पास C one cos A x plus C two sine A x. Clear है। तो ये क्या आ गया हमारे पास, ये हमारे पास आ गया इसका सी एफ आ गया। अब मुझे निकालना है इसका पी आई, पर्टिकुलर इंटीग्रल। थोड़ा ध्यान देना इस पर कि लगभग सारे क्वेश्चंस एक जैसे ही होते हैं इसके अंदर। देखो पी आई निकालने में क्या करना होगा आपको, इस पूरे को आपको इसके नीचे जाना पड़ेगा। तो आपने क्या किया, वन अपॉन में डी स्क्वायर प्लस में ए स्क्वायर कर दिया, यहाँ कर दिया आपने सेक ए एक्स। क्लियर है। अब यहाँ पे सबसे पहले क्या करेंगे आप, इसके फैक्टर कर लें। तो हमने फैक्टर किया इसके, तो डी प्लस आयोटा ए और यहाँ पे डी माइनस आयोटा ए, यहाँ पे आपके पास सेक ए एक्स। अब हमें क्या करना है, देखो यहाँ पर आपके पास फैक्टर आ गए। अब इन फैक्टर को हम क्या करेंगे, पार्शियल फ्रैक्शन से इसको अलग-अलग कर लेंगे। तो पार्शियल फ्रैक्शन आप लोग जानते ही हैं कैसे होता है। देखो आप, जैसे कि हमारे पास सपोज करो ये दिया हुआ है one plus D iota A और डी माइनस आयोटा ए, तो इससे हम ले सकते हैं A upon D plus iota A plus B upon D minus iota A. ठीक है, हमें क्या करना है, यहाँ से ए और बी की वैल्यू निकालनी है। तो यहाँ तो आपका एलसीएम लोगे तो वन आ जाएगा इधर, तो इधर आपका ए आ गया, यहाँ पे D minus iota A plus B, यहाँ आ गया डी प्लस आयोटा ए। अब क्या करना है आपको, यहाँ पे वैल्यू पुट करनी है। तो एक काम करें अपन, यहाँ पर डी की जगह रखते हैं फिर सबसे पहले हम आयोटा ए। जैसे आपने डी की जगह आयोटा ए रखा तो ये जीरो हो गया, तो बी की वैल्यू कितनी आ जाएगी हमारे पास, टू आयोटा ए। तो हमारे पास जो बी आया ये आ गया one upon two iota A. अब मैंने क्या किया, डी की जगह पुट कर दी यहाँ पे माइनस का ए आयोटा, तो उससे क्या होगा, रखने पर मेरे पास ये जीरो हो जाएगा। तो यहाँ रख दूंगा इसको मैं, तो मेरे पास जो ए की वैल्यू आ जाएगी वो माइनस की one upon two iota A. अब देखो मेरे पास ए आ गया, मेरे पास बी भी आ गया, इन दोनों वैल्यूज़ को मुझे कहाँ रखना है, यहाँ पे रखना है, ठीक है। और ये पूरी पूरी जो वैल्यू आएगी हम उसको कहाँ रखेंगे, इसकी जगह पे यहाँ रख देंगे। तो मैं इस पर डायरेक्ट कर देता हूँ। तो देखो मेरे पास क्या आ जाएगा पी एम में करते वक्त, ये ए की वैल्यू दे रखी है माइनस की one upon two iota A, upon में है इसके D plus iota A plus B की वैल्यू है वन प्लस में है two iota A upon D minus का आयोटा ए। अब बाहर कितना है इसके, बाहर है सेक ए एक्स। क्लियर है। अब एक काम करते हैं अपन, यहाँ से ये प्लस में इसको पहले लिख लेते हैं, इसको बाद में लिख लेंगे। दोनों में आप देख रहे हो one upon two iota A common आ रहा है, उसको आप बाहर निकाल लो। तो मैंने क्या किया, one upon two iota A बाहर ले लिया, अंदर आ गया पहले one upon D minus iota A minus one upon D plus iota A, और यहाँ हो गया हमारे पास सेक ए एक्स। अब हम इस सेक को अंदर ले आएंगे, इसके पास और इसके पास, ठीक है। चलिए देखो जरा, तो देखो जरा हमने क्या किया इस बार। हम्म हमने क्या किया यहाँ पे, हमारे पास one upon two iota A तो बाहर था ही, हमने उसको अंदर लिया है। तो अंदर जब आएगा तो देखो हमारे पास जो था ये डी माइनस आयोटा ए यहाँ पर है, यहाँ पे था sec A x minus one upon D plus iota A और सेक ए एक्स, ठीक है। अब क्या करना है अपने को, यहाँ पर डायरेक्ट फॉर्मूला अप्लाई करना है। यहाँ पे जनरल फॉर्मूला जो मैंने पढ़ा था अभी, तो हम यहाँ जनरल फॉर्मूला अप्लाई करेंगे। तो देखो ध्यान से आप, यहाँ पे अल्फा कितना दिया हुआ है, आयोटा ए। अल्फा कितना है, क्योंकि हमारे पास हमने देखा था अभी तो one upon D minus alpha होता है, तो यहाँ पे अल्फा दिया हुआ है आयोटा ए, तो ई रेस टू पावर। अब देखो फॉर्मूला अप्लाई करेंगे अपन, हमारा देखो फॉर्मूला देखोगे आप, तो मैंने अभी आपको फॉर्मूला बताया था, फॉर्मूला था हमारे पास D alpha x integration D minus alpha x q x d x. तो यहाँ पे जो अल्फा आ रहा है हमारे पास, तो अल्फा क्या था दिया हुआ है इसके अंदर आपको क्वेश्चन में, आयोटा ए दिया हुआ है, ठीक है। तो यहाँ पे जाएगा आपके पास ई iota a x integration e power में माइनस आयोटा ए एक्स और यहाँ जाएगा कितना? Sec a x d x. फिर माइनस साइन, यहाँ पे अल्फा कितना दिया हुआ है? माइनस का आयोटा ए है, तो e raise to power minus iota a x integration e raise to power iota a x और यह हो जाएगा sec a x d x. Clear है? अब हम यहाँ पर इसको थोड़ा सॉल्व करेंगे तो हम जानते हैं कि e raise to power iota theta क्या होता है? Cos theta plus iota sine theta, ये होता है ना। हम क्या करेंगे यहाँ पर, ये हमारे पास क्या हो गया, माइनस का आयोटा थीटा, हम इसके अंदर ये फॉर्मूला अप्लाई कर देंगे। तो देखिए जरा, one upon two iota a तो आपने बाहर ले लिया, e raise to power iota a x यहाँ पर आ गया। आपने क्या किया, खोल दिया इस वाले को इस इस तरह से, तो cos a x minus iota sine a x बाहर दिया हुआ है मेरे पास sec a x d x. इसी तरह से minus sign e raise to power minus a x integration यहाँ भी खोलेंगे अपन, तो cos a x plus iota sine a x और यहाँ बाहर जाएगा sec a x d x. ठीक है, ब्रैकेट क्लोज। अब एक काम करते हैं, सेक का मतलब क्या होता है, वन अपॉन कॉस, इसको आप अंदर ले आओ, कॉस से कॉस कट जाएगा, यहाँ पे साइन अपॉन कॉस क्या बन जाएगा, टेन बन जाएगा। <clears throat> तो हमारा फॉर्म हो जाएगी one upon two iota a e raise to power iota a x, ये तो बाहर आई, इंटीग्रेशन यहाँ वन माइनस आयोटा जो जाएगा टेन ए एक्स और यहाँ पर जाएगा d x minus iota a x integration, इसको आप अंदर ले आओ तो ये one plus iota tan a x d x. ठीक है, अब देखो सिर्फ इंटीग्रेशन करना है आपको यहाँ पर, बाकी ऐसा कुछ खास इसमें है नहीं। अब केवल इंटीग्रल करना आना चाहिए और इंटीग्रेशन से आपका पूरा क्वेश्चन सॉल्व हो जाएगा। <clears throat> तो e raise to power iota a x, ये तो आप कैसे आ गया। अब यहाँ पे वन का करोगे इंटीग्रल क्या आएगा, एक्स आएगा, माइनस आयोटा करेंगे टेन ए एक्स का इंटीग्रेशन, तो हम जानते हैं टेन का इंटीग्रल क्या होता है, टेन थीटा का वन टेन थीटा होता है log sec x d x sorry sec x plus c ठीक है? तो यहाँ पे हम <clears throat> टेन एक्स का करेंगे इंटीग्रेशन तो आयोटा बाहर आ गया, जो जाएगा लॉग सेक ए एक्स और अपॉन में ए आ जाएगा। क्लोज कर दिया। Minus e raise to power minus का आयोटा ए एक्स ऐसे आ गया। वन का हो जाएगा एक्स प्लस आयोटा लॉग और जाएगा सेक ए एक्स और ए आ गया जाएगा डी एक्स ठीक है, इस तरह से। और यहाँ पे आपका ये कंप्लीट। अब यहाँ पे थोड़ा सा इसको अरेंज करना है हमें, कुछ नहीं करना। तो देखो आप, one upon two iota a ये तो बाहर ही है। अभी काम करते हैं अपन यहाँ पर। E raise to power iota x और एक्स यहाँ भी आ रहा है और माइनस का e raise to power iota x x यहाँ भी आ रहा है। तो दोनों में एक्स कॉमन आ रहा है। मैंने क्या किया, एक्स कॉमन निकाल लिया। तो अंदर रह गया e raise to power a x minus e raise to power minus का ए एक्स। क्लियर? इसके बाद यहाँ देखें हम तो यहाँ पर हम देख रहे हैं कि ये चीज़ आपकी इससे मल्टीप्लाई हो रही है, माइनस में आ रही है, iota a log sec x हो रहा है। यहाँ भी माइनस में है, इससे जा रहा है, iota a log sec x यहाँ भी आ रहा है। तो आपने क्या किया, दोनों में से माइनस कॉमन ले लिया, आयोटा ए कॉमन ले लिया, <clears throat> लॉग कॉमन ले लिया और सेक ए एक्स कॉमन आ गया। अंदर रह गया हमारे पास ई आयोटा ए एक्स और साथ में कितना आएगा, माइनस का e raise to sorry minus क्यों आएगा, प्लस, क्योंकि अपने माइनस कॉमन ले लिया तो प्लस आ जाएगा अंदर iota minus iota a x ये आ गया और यहाँ पर हमने क्लोज कर दिया। अब देखो यहाँ पर आप जानते हैं, आपने फॉर्मूला पढ़ा होगा, e raise to power iota theta plus e raise to power minus iota theta upon two, ये होता है हमारे पास कॉस थीटा। इसी तरह से e raise to power iota theta minus e raise to power minus iota theta upon two iota, ये होता है हमारे पास साइन थीटा। तो हम यहाँ पे क्या वैल्यू पुट कर देंगे, टू आयोटा साइन थीटा और यहाँ पे हम रख देंगे टू कॉस थीटा, ठीक है। तो आपसे रखें यहाँ पर, तो देखो ज़रा थोड़ा सा इसको देखते हैं हम एक बार क्या हुआ ये। तो देखो यहाँ पे क्या हो जाएगा, चलिए इसको थोड़ा सा अरेंज कर लेते हैं अपन अब। तो हमने क्या किया, यहाँ पर हमारे पास था one upon two iota a, यहाँ एक्स हो गया और यहाँ रख देंगे हम value two iota sine a x, ठीक है। इसके बाद फिर हमारे पास आ गया था माइनस का Iota a log sec a x और ये बन जाएगा मेरे पास कितना? Two cos a x. Clear है? अब थोड़ा सा अरेंज करना है बस, हमारा आंसर आ गया, कोई ज़्यादा नहीं है। एक काम करते हैं, इस टू आयोटा को अंदर ले जाते हैं तो हमारे पास आ जाएगा वन अपॉन ए तो बाहर आ जाएगा, ठीक है। यहाँ अंदर आएगा एक्स, टू आयोटा कट जाएगा इससे, एक्स साइन ए एक्स, ठीक है। फिर माइनस साइन टू यहाँ भी आ रहा है, आयोटा ये भी आ रहा है, कट इससे कैंसिल आउट हो जाएगा, यहाँ बचेगा मेरे पास वन अपॉन ए, यह आ जाएगा कॉस ए एक्स लॉग और यहाँ आएगा सेक ए एक्स। ये मेरे पास आ गया इसका पी आई। अब मुझे करना क्या है, मैंने y is equals to C F plus P I ये कंप्लीट कर दूंगा तो ये मेरे पास हो जाएगा सॉल्यूशन, ठीक है। तो देखो सी एफ हमने निकाल लिया था, पी हमने ये निकाल दिया है, दोनों को कंबाइन कर देंगे तो ये हमारा इसका कहलाएगा कंप्लीट सॉल्यूशन। तो इस तरह से हम जनरल फॉर्मूले से किसी भी linear differential equation with constant coefficient का सी एफ और पी आई निकाल सकते हैं। ये एक जनरल फॉर्मूला है। अब बच्चों देखो, अगर कोई शॉर्टकट तरीके भी हमारे पास हैं तो हम नेक्स्ट क्लास में शॉर्टकट तरीके देखेंगे कि अगर कोई आपका पर्टिकुलर कोई फंक्शन ऐसा आ जाए जिसका शॉर्टकट हमारे पास अवेलेबल है तो हम उस तरह से शॉर्टकट से कैसे सॉल्व करते हैं, तो हम नेक्स्ट लेवल पे हम उसको नेक्स्ट क्लास के अंदर हम शॉर्टकट तरीका अपनाएंगे। अच्छा बच्चों, जैसे कि देखो मेरा जो आप अगर आपको लगता है कि सेकेंड ईयर के अंदर कोई टॉपिक आपको नहीं समझ में आ रहा है और आप चाहते हैं कि उस टॉपिक पर मैं एक वीडियो आपको बना के दूं या उसको अपन यहाँ डिस्कस करें, तो आप चाहें तो मुझे व्हाट्सअप कर सकते हैं कि सर ये टॉपिक आप हमें बताएं। मेरा मोबाइल नंबर है nine nine two eight seven eight one seven nine eight. तो आप चाहें तो इस नंबर पे मुझे मैसेज कर दें व्हाट्सअप पे कि सर हमें इस टॉपिक को समझना है, तो मैं कोशिश करूंगा कि मैं नेक्स्ट लेक्चर जब भी आपका आएगा तो उस पर मैं वीडियो बनाकर आपको अपलोड करूं, आपको दूं। चलिए ठीक है, आज के लिए इतना सफिशिएंट है। फिर हम नेक्स्ट क्लास में शॉर्टकट तरीके लेंगे कि किस प्रकार से हम शॉर्टकट तरीकों से सी एफ और पी आई निकालते हैं। चलिए, ओके, thank you.